वेल फ्रेंड्स, मार्केट अभी 18,000 टच कर रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कुछ दिनों से लास्ट करेक्शन के बाद मार्केट अभी Nifty 50 जो इंडेक्स होता है वो ऑलरेडी 18,000 क्रॉस कर चुका है। तो ये सिचुएशन में मार्केट अभी ऊपर जाएगा या फिर नीचे गिरेगा ये कोई नहीं बोल सकता। हाँ, ये जरूर हम बोल सकते हैं या फिर प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि जो इकोनॉमिक फैक्टर है यानी macro-economic फैक्टर है, जो भी यूएस मार्केट में हो रहा है या फिर इंटरनेशनल मार्केट में हो रहा है या फिर इंडिया में जो चीज़ हो रहा है, ये सारे चीज़ सारे न्यूज़ को एनालिसिस करके हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि शायद मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि मैं गलत हो सकता हूँ, बट आप ये चीज़ समझिए, अगर मार्केट यहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन होके नीचे गिरता है देन मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा। अगर मार्केट ऊपर जाता है यानी अगर 18,000 क्रॉस करके 19,000 हो जाता है कुछ दिनों में या फिर कुछ महीनों में, तो ये तो मार्केट 20,000 क्रॉस करेगा ही करेगा। तो इतना हम बोल सकते हैं। बट यहाँ पे कुछ अनसर्टेनिटी है, जैसे कि अभी यूएस में आपने देखा होगा इन्फ्लेशन डिक्लेयर हो चुका है। तो जैसे ही यूएस मार्केट में इन्फ्लेशन डिक्लेयर हुआ, जो रिजल्ट आया सामने, उसके बाद जो एस एन पी 500 हो गया एंड नैस्डैक हो गया, ये सारे इंडेक्स गिरने लगा है। बट इतना भी गिरे नहीं है जैसे इंडियन मार्केट में होता है, तुरंत गिर जाता है, एकदम मार्केट में क्रश टाइम लग जाता है। बट ऐसा नहीं हुआ है। बट आप कुछ दिनों से अगर देखोगे तो यूएस जो मार्केट होता है, जो इन वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट है, वो थोड़ा-थोड़ा गिर रहा है क्योंकि वहाँ पे करेक्शन देखने को मिल रहा है। वेदर इज इंडिया में स्टॉक मार्केट जो Nifty हो गया, बैंक Nifty हो गया, ये जो इंडाइसेस है ये भाग रहा है ऊपर, क्योंकि इंडिया में इन्फ्लेशन नहीं है जैसा गवर्नमेंट का डाटा बोलता है। तो ये सिचुएशन में हमें अगर Mutual Fund में इन्वेस्ट करना है तो कौन सा Mutual Fund ले या फिर स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, तो ये सारे चीज़ को ध्यान में रखते हुए थोड़ा डिसीजन लेना बहुत मुश्किल होता है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे एक सिंपल चीज़ बोलता हूँ, अगर मार्केट, ये आप सिंपल कंसेप्ट को समझिए, अगर मार्केट तेज़ी से ऊपर आगे जाता है दैट मीन्स मार्केट बहुत तेज़ी से जा रहा है, तो यहाँ पे हमें लार्ज कैप या फिर जो बड़े स्टॉक होता है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अगर मार्केट गिर रहा है तो हमें मिड कैप या स्मॉल कैप की तरफ आंख करना चाहिए, क्योंकि मार्केट अब जब गिरेगा तो लार्ज कैप स्टॉक जो होता है वो बहुत कम गिरेगा, but mid cap small cap जो है वो ज़्यादा गिरेगा। तो हम लोग मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने क्यों आते हैं? पैसा इन्वेस्ट करने के लिए आते हैं, पैसा इनकम करने के लिए आते हैं। अगर यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए आ रहे हैं एंड अच्छा एंट्री पॉइंट नहीं ले रहे हैं तो हमें थोड़ा पैसा इनकम करना थोड़ा सा डिफिकल्टी हो जाता है, थोड़ा लेट हो जाता है। ऐसे तो Mutual Fund में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, अगर आप कंटिन्यू कर रहे हो किसी Mutual Fund को, मार्केट बढ़े गिरे आपसे कोई लेना देना नहीं है, आप बस कंटिन्यूअसली एस आई पी के वे से इन्वेस्टमेंट करते जाइए। बट अगर आप इन्वेस्टमेंट में आज एंट्री करना चाहते हैं, अगर आप एक बेस्ट फंड सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो देन आपको यहाँ पे थोड़ा रिसर्च एनालिसिस करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको इसे तीन Mutual Fund के बारे में बोलूँगा जो आज के डेट में अच्छे खासे डिस्काउंट में मिल रहा है एंड यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है हम लोगों के लिए, आगे जाके ये हमें अच्छा प्रॉफिट कमा के देगा। क्यों मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ, सारा चीज़ मैं आपको प्रेजेंटेशन के थ्रू दिखाऊंगा। तो let's come to my screen. So friends, आप मेरे स्क्रीन पे अभी देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे नैस्डैक कंपोजिट इंडेक्स ओपन करके रखा है। तो फ्रेंड्स, ये यूएस मार्केट का एक इंडेक्स है। तो आप यहाँ पे देखिएगा वन मंथ से, यानी आप सिक्स मंथ का भी आप रिजल्ट देखोगे तो ये धीरे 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 गिर रहा है। इसका मतलब है मार्केट करेक्शन हो रहा है। सेम चीज़ अगर आप टुडे एस एन पी 500 में जाएंगे और लास्ट एक साल का देखेंगे तो ये भी मार्केट ऑलरेडी 12% गिरावट होकर यहाँ पे आपको माइनस में देखने को मिलेगा। वेदर इज आप nifty 50 का अगर आप देखोगे वन ईयर का, तो मार्केट देखिएगा ऑलरेडी 247 यानी 1.41% यहाँ पे ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। अगर आप लास्ट वन मंथ का देखेंगे तो मार्केट यहाँ पे पॉजिटिव में देखेगा। और यहाँ पर जो रिजल्ट जो हाई है आपका nifty 50 ये है 17,877। लास्ट अगर मैं वन डे का देखता हूँ तो मार्केट थोड़ा यूएस इन्फ्लेशन का जो न्यूज़ है वो आने के बाद ये थोड़ा सा गिरावट होने को मिलता है। तो यहाँ पे आप देखोगे जो हाई था 18,000 18,083 था, अभी यहाँ पे मार्केट अभी टुडे 17,877। तो जैसे मैंने आपको वीडियो में बोला था कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, ये सारे चीज़ न्यूज़ के ऊपर एंड मार्केट में जो सिचुएशन है, macro-economic situation, ये सब में डिपेंड करता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ न्यूज़ आउटलेट यहाँ पे लिया है। तो यहाँ पे देखिए US inflation, risk of recession, layoffs and other key details. तो आप ऐसे न्यूज़ देख सकते हैं। अभी आज के डेट में मार्केट में आ रहा है कि यूएस में अगर इन्फ्लेशन आता है तो सारे ग्लोबली जितने स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पे इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि यूएस के ऊपर बहुत सारे डिपेंडेंसीज है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि मार्केट अभी थोड़ा गिरने वाला है, थोड़ा करेक्शन होने वाला है। अगर फ्रेंड्स मैं डिटेल्स में थोड़ा सा एनालिसिस करूँ तो मैं अगर यहाँ पे लास्ट सिक्स मंथ का nifty 50 को देखूं, आप देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे 18,053 क्रॉस हुआ था कब, यानी 4 अप्रैल को मार्केट ऊपर गया था, फिर से करेक्शन हुआ, फिर आके नीचे एकदम पहुंच गया था 15,293, बट उसके बाद फिर से भी शेप में रिकवरी हुआ एंड यहाँ पे आके 18,000 भी क्रॉस कर चुका था। तो मार्केट में अभी लोग प्रॉफिट थोड़ा कमा रहे हैं, तो थोड़ा बहुत गिरावट तो होगा, बट यहाँ से ज़्यादा गिरावट होने वाला नहीं है, मार्केट यहाँ से ऊपर ही उठेगा। तो I hope, but maybe I will be wrong, तो आप अपना रिसर्च कीजिएगा। बट हम जो सोचते हैं, जैसा हमारा रिसर्च टीम सोचते हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाएगा। हाँ, यहाँ पे और एक ब्रेक पॉइंट है, अगर ये मार्केट 18,500 या 19,000 क्रॉस कर जाता है देन तो यहाँ पे कोई रुकने वाला नहीं है और मार्केट आगे और भी जाएगा। तो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स यहाँ पे फिलहाल मैं इतना ही बता दूं, यहाँ पे जो मार्केट का सिचुएशन है ना, ये बहुत वोलाटाइल है और यहाँ पे जितने सारे स्टॉक्स आप देखोगे सब ओवर वैल्यूड है। तो ये सिचुएशन में mutual fund सिलेक्ट करना बहुत मुश्किल है। तो फ्रेंड्स आज मैंने सिंपल तीन mutual fund जो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में आता है एंड एक टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड फंड है, तो ये चीज़ हम मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसके लिए मैंने ग्रो प्लेटफॉर्म को चूज किया है। तो जो मेरा जो फर्स्ट mutual fund सिलेक्टेड है यहाँ पे, that is S B I technology opportunity fund direct growth. Friends अगर आप best mutual fund, best small case के बारे में जानना चाहते हो तो मेरा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक है playlist का, आप जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स फिलहाल मैं इस फंड्स के बारे में बात करता हूँ, क्यों मैं ये फंड्स को सिलेक्ट किया। फ्रेंड्स इसका नाम से ही पता चल जाता है, that is technology opportunity, that means technology oriented fund है। और वर्ल्ड में जो टेक्नोलॉजी बोलने से ये मतलब आता है जो आईटी रिलेटेड टेक्नोलॉजी होता है। तो यहाँ पे मैं सिंपली यही बोलूँगा कि यहाँ पे आपको अगर आप मंथली 5000 एसआईपी करते हैं लास्ट पाँच साल से, तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट होता है आपका थ्री लाख रुपी, बट आज का आपका अमाउंट हो जाता है five lakh twenty five thousand four hundred thirteen rupees, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा आपको रिटर्न देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, इस फंड्स का और एक खासियत है कि ये कॉन्सेंट्रेट पोर्टफोलियो है, यहाँ पे पचास साठ स्टॉक्स में आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे ओनली एटीन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया है और वो भी कौन सा कंपनी में किया है वो थोड़ा देख लेना चाहिए। तो यहाँ पे देखो Infosys, Tata consultancy, Bharti Airtel, Microsoft corporation जो यूएस स्टॉक होता है, नेटफ्लिक्स हो गया, एचसीएल टेक्नोलॉजी हो गया, विप्रो हो गया, अल्फाबेट यानी गूगल को आपने सुना ही होगा, और एनवीडिया कॉर्पोरेशन। और मैं सी ऑल में क्लिक करता हूं तो ये देखिए, ये जितने सारे कंपनी है ना, यहाँ पे जो मैक्सिमम कंपनी है वो यूएस स्टॉक से आता है, यानी यूएस स्टॉक मार्केट में अभी गिरावट है तो वहाँ पे आपको ये सारे स्टॉक डिस्काउंट में मिल रहा है। तो ये एक अच्छा एंट्री पॉइंट हो सकता है। अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको एक अच्छा डिस्काउंटेड प्राइस में, अच्छा करेक्टेड प्राइस में आपको इस फंड में एनएवी मिलेगा। फ्रेंड्स, इस फंड्स का अगर मैं टोटल्स बात करूं तो यहाँ पे जो कैश होल्डिंग है ओनली टेन परसेंट है, और जो नाइन्टी परसेंट अमाउंट है वो इक्विटी में लगा गया है। और यहाँ पे अगर सेक्टर वाइज मैं एनालिसिस करूँ तो सिंपली ये टेक्नोलॉजी सेक्टर है, बट टेक्नोलॉजी डजेंट मीन जैसे कि आपका हो गया टीसीएस, वो टेक्नोलॉजी कंपनी है बट टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे आप कंफ्यूजन मत होइएगा। तो टेक्नोलॉजी में सेवेंटी परसेंट, सर्विस में सिक्सटीन परसेंट, कम्युनिकेशन में टेन परसेंट, अदर्स में टू पॉइंट सिक्स परसेंट। तो ये फिलहाल ये जो तीनों सेक्टर है ना, ये सारे टेक्नोलॉजी के अंदर आता है। एंड यहाँ पे मैं अगर आपको डिटेल्स में थोड़ा सा बात करूँ इसका एक्सपेंस रेशियो क्या है, क्योंकि ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो फ्रेंड्स, ये डायरेक्ट Mutual Fund में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो, कोई भी प्लेटफॉर्म आप चूज कर सकते हो, दैट इज एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे point eight nine percent, that is good impressive. And यहाँ पे exit load zero point five percent if redeem within fifteen days. अगर आप आज के डेट में इन्वेस्टमेंट करते हो और पंद्रह दिन के अंदर आप पैसा विड्रॉ करते हो, एग्जिट कर जाते हो, तो आपको पॉइंट फाइव जीरो परसेंट आपको एग्जिट लोड देना पड़ेगा। बट आप Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करोगे ही क्यों अगर पंद्रह दिन में आपको पैसा ही चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप एक साल, तीन साल, पाँच साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको एग्जिट लोड देने का जरूरत ही नहीं है। और यहाँ पे जो टैक्स इम्प्लीकेशन है वो सिंपल सारे फंड के लिए लागू है, क्योंकि अगर आप एक साल के अंदर पैसा को विड्रॉ करते हो तो फिफ्टीन परसेंट आपको short term capital gain tax देना पड़ेगा। अगर एक साल के बाद अगर आप, और वो भी आपका एक लाख से ऊपर अगर ज़्यादा प्रॉफिट कमाते हो तो आपको long term capital gain tax लगेगा। तो ये सब आपको इतना सोचने का जरूरत नहीं है। आप थोड़ा यहाँ पे देखिए, मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट जो है, ये अगर आप एस आई पी के वे से जाते हो तो पाँच सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हो। अगर आप लमसम करना चाहते हो, स्टार्टिंग करना चाहते हो तो हज़ार, पाँच हज़ार रुपये से कर सकते हो, बाद में आप पाँच सौ हज़ार रुपये भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये था डिटेल्स इसके बारे में। और इसका अगर मैं मैनेजर के बारे में बात करूं तो इनका जो फंड्स मैनेजर है वो सौरभ पैंत एंड मोहित जैन, ये दोनों का अगर मैं डिटेल्स रिकॉर्ड देखूंगा, ये लोग बहुत, बहुत क्वालिफाइड है एंड एक्सपीरियंस्ड है। दो हज़ार सात से ये सारे फंड्स को मैनेज कर रहे हैं। तो आई होप कि आपको इस फंड से कंप्लीट आइडिया मिल गया होगा कि ये क्यों मैंने सिलेक्ट किया है। पास्ट रिटर्न भी आप देखिए, लास्ट तीन साल का, पाँच साल का आप रिकॉर्ड भी देखेंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न कमा के दिया है। क्योंकि मैं फ्रेंड्स यहाँ पे पास्ट रिटर्न को ज़्यादा एम्फेसिस नहीं करता हूँ, क्योंकि लोगों को पास्ट रिटर्न देख के बहुत मज़ा आता है, लोगों को लोभ आता है कि हाँ ये बहुत रिटर्न दिया है। बट मैं एक सच बात बोल दूँ फ्रेंड्स, कभी भी आप कोई भी Mutual Fund सिलेक्ट कीजिए, पास्ट रिटर्न को देखिएगा, बट उसको एक आप सोच के चलोगे कि पास्ट में दिया है और फ्यूचर में देगा रिटर्न, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो एकदम गलत है। तो आप हर समय देखिएगा सेक्टर वाइज एलोकेशन क्या है, स्टॉक का परफॉर्मेंस क्या है, रिस्क एडजस्टमेंट क्या है, ये सारे चीज़ देखना है। तो ये सारे चीज़ देखने के बाद ये फंड को मैंने सिलेक्ट किया है। आई होप कि आपको भी समझ में आ गया होगा क्यों मैंने S B I technology opportunity fund select किया है। नेक्स्ट जो फ्रेंड्स मैंने जो फंड सिलेक्ट किया है दैट इज सबका प्यारा flexi cap fund, that is Parag Parikh flexi cap funds. Friends ये फंड्स को मैंने क्यों चीज़ किया आपको थोड़ा थोड़ा अभी समझ में आ गया होगा। फ्रेंड्स ये जो फंड्स है इंडियन मार्केट के साथ साथ यूएस स्टॉक में भी इन्वेस्टमेंट किया है। फिलहाल अभी न्यू इन्वेस्टमेंट यूएस स्टॉक में नहीं हो रहा है, जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है उसी के ऊपर ये कैलकुलेशन होता है। तो फ्रेंड्स अगर मैं इसका पास्ट रिटर्न के बारे में बात करूँ लास्ट पाँच साल का, तो ये ऑलमोस्ट 18.70% रिटर्न दे चुका है। एंड यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा नीचे जाके देखेंगे, अगर पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करते लास्ट पाँच साल पहले तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट होता थ्री लाख रुपीज़, और आज के डेट में आपको सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा आपको रिटर्न देखने को मिलता, that is five lakh eleven thousand five hundred thirty two rupees आपको मिलता। तो फ्रेंड्स इस फंड थोड़ा कॉन्सेंट्रेट पोर्टफोलियो है, यहाँ पे भी ओनली उनतीस स्टॉक यानी ट्वेंटी नाइन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया है। तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी के अलावा बाकी जो कंपनी है जैसे एफ एम सी जी कंपनी हो गया, हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन हो गया, ये सारे में भी इन्वेस्टमेंट किया है, as well as US stock में ये भी एक्सपोजर करके रखा है। तो फ्रेंड्स इसीलिए मैंने यहाँ पे इस फंड को सिलेक्ट किया क्योंकि यूएस स्टॉक में अभी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। और फ्लेक्सी कैप चूज करने का और एक खासियत यह है फ्रेंड्स, आप सोचो अगर आप यहाँ पे डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि मुझे लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करना है या फिर मिड कैप में इन्वेस्ट करना है या फिर स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करना है, और ऐसे भी किसी पर्टिकुलर सेक्टर में अगर आप मिड कैप या स्मॉल कैप पे इस सिचुएशन में इन्वेस्टमेंट करते हो वो काफ़ी रिस्क हो जाता है। बट अगर आप एक टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड या फिर आप एक फ्लेक्सी कैप ओरिएंटेड फंड में इन्वेस्टमेंट करते हो तो यहाँ पे सबका मिला जुला सरकार है, large cap, mid cap and small cap का ही एक्सपोजर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसीलिए फ्लेक्सी कैप सबसे अच्छा होता है ये सब सिचुएशन में इन्वेस्टमेंट करना और यहाँ पे एसआईपी करना। तो यहाँ पे मैं जितना कंपनी के बारे में आपको बोला होल्डिंग क्या क्या है, तो आप देख सकते हो अमेजन है, एच सी एल है, पावर ग्रिड है, हीरो मोटोकॉर्प है, फेसबुक है। तो यहाँ पे एक बड़े-बड़े कंपनी यानी अल्फाबेट गूगल का जो कंपनी है यहाँ पे भी इन्वेस्टेड है और as well as Indian company में भी इन्वेस्टेड है। थोड़ा सा हम सेक्टर वाइज एलोकेशन करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे थोड़ा सा ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। फिनेंशियल में आपका 35%, सर्विस में 20%, टेक्नोलॉजी में 12%, एनर्जी में एटीन, एट परसेंट सॉरी, और ऑटोमोबाइल में 7%, हेल्थ केयर में 5.3%। तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी के अलावा बाकी सब सेक्टर में भी थोड़ा-थोड़ा एक्सपोजर है, as well as US equity में भी एक्सपोजर है। तो यहाँ पे आपको रिस्क थोड़ा कम हो जाता है। अगर फ्रेंड्स मैं इसका एग्जिट लोड के बारे में बात करूं तो यहाँ पे 0.77 है इसका एक्सपेंस रेशियो, एंड यहाँ का जो एग्जिट लोड है अगर आप एक साल के अंदर सॉरी दो साल के अंदर अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ, यस, अगर आप एक साल के अंदर अगर आप एग्जिट कर जाते हो तो आपको दो परसेंट देना पड़ेगा, अगर एक साल के बाद करते हो तो आपको कुछ देना ही नहीं पड़ेगा। और टैक्स इंप्लीकेशन सेम है, जैसे एसबीआई का भी है, यहाँ पे भी सेम है, क्योंकि ये सेबी डिसाइड करता है, इंडियन गवर्नमेंट डिसाइड करता है, तो इसके लिए सारे mutual fund में टैक्स रूल सेम है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे लगता है कि आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर पाओगे एंड आपको कंप्लीट आइडिया मिल गया होगा कि ये फंड्स मैंने क्यों सिलेक्ट किया है। देन फ्रेंड्स, जो लास्ट एंड थर्ड फंड्स मैंने चूज किया that is same flexi cap fund, that is PGIM India flexi cap funds. Friends, ये फंड्स में यूएस स्टॉक एक्सपोजर देखने को नहीं मिलेगा, बट इसका अगर आप पास्ट परफॉर्मेंस एंड डाइवर्सिफिकेशन आप देखोगे ना तो ये बहुत अच्छा फंड्स है। ऑलरेडी मैंने पास्ट में फ्लेक्सी कैप फंड्स के रिगार्डिंग वीडियो बना चुका था, तो ये one of the best funds जो मैंने आपको उस समय बोला था, तो आज के डेट में भी ये one of the best fund मैं आपको बोल सकता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप पाँच साल पहले स्टार्ट करते Investing और पाँच हज़ार रुपये स्टार्ट करते तो आज के डेट में आपको 75% जैसा रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप इसका ग्रोथ रेट देखोगे एसआईपी की वजह से तो आप लास्ट पाँच साल से देखोगे 29% रिटर्न दे चुका है। एंड एज वेल एज आप इसका होल्डिंग देखोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है, यानी 47 स्टॉक में इन्वेस्टेड किया है। और यहाँ पे आप देखिएगा ये ओनली इंडियन स्टॉक में इन्वेस्टेड किया है। और यहाँ पे आप सेक्टर वाइज एलोकेशन आप देखोगे तो फाइनेंशियल में 31%, अदर्स में 17%, कैपिटल गुड में 14%, ऑटोमोबाइल में 13%, टेक्नोलॉजी में 9%, कंस्ट्रक्शन में 6.9% एंड एनर्जी में 5.8%। फ्रेंड्स, यहाँ पे टेक्नोलॉजी में थोड़ा कम देखने को मिलेगा, बट फाइनेंशियल सेक्टर में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके रखा है। अगर किसी भी इकोनॉमी ज़्यादा ग्रो होता है तो फाइनेंशियल सेक्टर एक one of the key sector होता है। अगर फाइनेंशियल सेक्टर ग्रो होएगा तो इंडिया भी ग्रो होगा, अगर इंडिया ग्रो होता है तो फाइनेंशियल सेक्टर ग्रो होगा, तो ये वाइस वर्सा कनेक्टेड है। तो ये जो तीनों फंड्स है, मुझे लगता है कि आज के डेट में अगर आप एंट्री लेना चाहते हो, I think these funds are the best fund you can enter. Friends, इस फंड्स का थोड़ा सा और डिटेल्स में जानेंगे तो इसका जो एक्सपेंस रेशियो है ये दोनों फंड से काफ़ी कम है। मुझे तो लगता है फ्लेक्सी कैप फंड में इतना कम एक्सपेंस रेशियो है एक बहुत बड़ा चीज़ है, तो आपको अच्छा एक रिटर्न लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेगा। यहाँ पे point three two percent only expense ratio है and exit load only five percent अगर आप 90 डेज यानी 3 मंथ्स के अंदर अंदर आप एग्जिट करना चाहते हो, उसके बाद आपको कोई चीज़, कोई एक्सपेंस रेशियो आपको, कोई एग्जिट लोड आपको नहीं लगेगा। और इसका आप अगर आप जो फंड्स मैनेजर के बारे में बात करें तो ये यहाँ पे तीनों फंड्स मैनेजर है जो इस फंड्स को मैनेज करते हैं। अगर आप डिटेल्स में देखोगे तो ये लोग काफ़ी पढ़े लिखे हैं, जैसे कि आपका ये B com, M B A, S B I M में आपका वो कुछ डिप्लोमा वगैरह किया है एंड अच्छा एक्सपीरियंस भी है। और बाकी जो फंड्स मैनेजर है इनका सभी का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है एंड ये फंड्स बहुत अच्छे से मैनेज होता है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको यहाँ पे कंप्लीट आइडिया मिल गया होगा कि क्यों मैंने ये तीन फंड को सिलेक्ट किया और यहाँ पे इस सिचुएशन में यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था डिटेल्स फंड्स के बारे में जो मैंने आपको यहाँ पे प्रेजेंटेशन के थ्रू शो किया। आई होप कि आप इस वीडियो से एक अच्छा इन्फॉर्मेशन ले चुके हो कि आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या फिर मार्केट में आप प्रिडिक्शन कर पाएंगे कि आपको इन्वेस्टमेंट जारी करना चाहिए या नहीं जारी करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, सिंपल यही बात है, अगर आप एसआईपी कर रहे हो या फिर किए हो ऑलरेडी तो आप अपना एसआईपी को कंटिन्यू कीजिए और जब भी आप मार्केट में थोड़ा-थोड़ा गिरावट देखिएगा वहाँ पे थोड़ा सा आप ज़्यादा as a lump sum amount investment कर सकते हैं। आई होप आपको इस वीडियो से ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा एंड लाइक कीजिएगा एंड बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि मैं जब भी ऐसे ही कुछ वीडियो लेके आता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन सीधा पहुंचेगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.